Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप लोगों के लिए हम लेके आए हैं अपनी वीडियो लेक्चर सीरीज का चौथा लेक्चर। ये वीडियो लेक्चर सीरीज सर किस बारे में है? तो इस वीडियो लेक्चर सीरीज में हम स्पेसिफिकली बात कर रहे हैं legal services authorities act के बारे में। अभी तक हमने क्या क्या पढ़ लिया? अभी तक सर हमने नालसा पढ़ लिया, हमने डालसा पढ़ लिया, सालसा पढ़ लिया, तालुक legal services कमेटी पढ़ लिया, इसके साथ ही साथ high court legal services committee और supreme court legal services committee के बारे में भी हमने पढ़ लिया। अब हम पढ़ने जा रहे हैं एंटाइटलमेंट ऑफ legal services, यानी कि चैप्टर फोर में दिया गया सेक्शन ट्वेल्व और थर्टीन, यानी कि किन किन लोगों को ये सालसा, नालसा और डालसा जैसी जो बॉडीज हैं वो लीगल एड प्रोवाइड करेंगी। इससे पहले के जो वीडियो लेक्चर जो मैंने बताया, जो टॉपिक हमने कवर किए हैं, अगर आप उसको पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे पिछले वीडियोस को रेफर कर सकते हैं। अभी वाले वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं। आज हम जल्दी से बहुत क्विकली खत्म करेंगे अपना सेक्शन ट्वेल्व और थर्टीन, यानी कि chapter four legal service authorities act का। तो चलिए शुरू करते हैं। ये क्या कह रहा है? ये बात कर रहा है इंटाइटलमेंट ऑफ legal services की, यानी कि कौन कौन लोग legal services, जिसके बारे में हम ऑलरेडी जानते हैं, हम बहुत ब्रीफली इसको डिस्कस कर चुके हैं, उसके लिए इंटाइटल कौन कौन होगा। ठीक है सर, ये किस बारे में बात कर रहा है? सेक्शन ट्वेल्व बात कर रहा है क्राइटेरिया के बारे में। क्राइटेरिया का मतलब वो कौन कौन से ऐसे लोग हैं जो उस क्राइटेरिया में लाई करेंगे जिनको लीगल एड प्रोवाइड करी जाए। क्राइटेरिया क्या कहता है sir? Every person who has to file or defend a case shall be entitled to legal services under this act of a person if it is, यानी कि कोई भी ऐसा पर्सन जो इस एक्ट के तहत इन क्राइटेरियाज को फुलफिल करता है वो हकदार होगा फ्री लीगल एड का, यानी कि उस पर्सन को सरकार फ्री में वकील और सारी किस्म की लीगल हेल्प जो है वो प्रोवाइड करेंगी। ठीक है सर, ये बात तो हमारी क्लियर है, हमने बहुत ब्रीफली इसको डिस्कस किया हुआ है। ठीक है, अब जरा देखते हैं किस किस को मिलेगी। A member of schedule caste और शेड्यूल ट्राइब, यानी कि कोई भी मेंबर जो एस सी या एस टी कम्युनिटी को बिलोंग करता हो उसको सरकार के द्वारा फ्री में लीगल सहायता, लीगल हेल्प दी जाएगी। ठीक है सर, और कौन है? A victim of trafficking in human beings और beggar as referred to in article twenty three of the constitution, यानी कि कोई अगर पर्सन विक्टिम है ह्यूमन ट्रैफिकिंग का, जैसे कि हम कहते हैं कि व्यापार किया जाता था लोगों का एक समय पे, आज भी ये चीज़ प्रैक्टिस में है कि किसी भी छोटे डिस्ट्रिक्ट या छोटे गांव के बच्चों को उठा के बड़े शहर में लोगों को बेच दिया जाता है कि वो आपके घर पे काम करेंगे एक्सेट्रा एक्सेट्रा, या इंडस्ट्री में काम करेंगे। यानी कि कोई भी ऐसा इंसान जो एक ह्यूमन ट्रैफिकिंग का शिकार हो और दूसरा वो बेगिंग का शिकार हो, यानी कि वो बेगर हो, भिखारी हो, उसके पास पैसे नहीं है, तो वो इस कैटेगरी में लाए करेगा। और उसके साथ ही साथ एक चीज और क्या कह दी, आर्टिकल तेईस के बारे में बात करिए सर, यानी कि आर्टिकल तेईस को जब आप पढ़ेंगे तो वहां पे भी इसके बारे में बात करी गई है, तो उसके रेफरेंस में भी इसको यहाँ पे कंसिडर किया गया है।
पॉइंट सी बहुत इंपॉर्टेंट है, किस बारे में बात कर रहा है? अ वुमेन और अ चाइल्ड, यानी कि कोई भी महिला या कोई भी बच्चा। कैसे सर? इसका मतलब यह है कि महिला अगर प्रियंका चोपड़ा हो तो भी, और अगर महिला कोई गरीब महिला हो जो कि भीख मांगती हो किसी सड़क पे या किसी ट्रैफिक सिग्नल पे, उसको भी, यानी इन दोनों को सरकार की नज़र में और लीगल एड क्लिनिक की नज़र में या लीगल एड सेल या लीगल एड सर्विसेज अथॉरिटीज़ की नज़र में इनको समान तौर पे देखा जाएगा और वो कोई भी महिला हो उसको फ्री में लीगल एड मिलेगा। और उसके साथ ही साथ कोई भी बच्चा, यानी कि ऐसा बच्चा जिसकी उम्र अठारह साल से कम हो, उसको भी फ्री में लीगल एड प्रोवाइड करी जाएगी। ठीक है सर, और किस बारे में बात कर रहा है? डी बात कर रहा है person with disability as defined in clause I of section two of the person with disabilities equal opportunities protection and rights and full participation act nineteen ninety five. अगर आप इस एक्ट को खोलेंगे और इसके जो सेक्शन दिया हुआ है उसको रेफर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि किन किन लोगों को डिसेबिलिटी के अंडर में माना जाता है। वो बहुत से लोग होते हैं, जैसे कि अगर आप पार्टली डिसेबल्ड हैं या आपको दिखाई नहीं देता या आप सुनाई नहीं देता या आपका कोई मेजर बॉडी ऑर्गन मिसिंग है, तो उस सिचुएशन में आपको क्या माना जाएगा? फिजिकली डिसेबल माना जाएगा। अब एक क्वेश्चन यहाँ पे ये उठेगा बच्चों का कि सर अगर फिजिकली डिसेबल्ड इस हिसाब से माना जाएगा तो यहाँ पे ये सेक्शन लिखने की जरूरत क्यों थी? डिसेबल पर्सन तो हमें पता है, ऐसा नहीं है। अब मान लीजिए किसी इंसान का नाखून नहीं है उसका एक उंगली में, तो क्या उसको आप फिजिकली डिसेबल मान लेंगे? नहीं। इसीलिए जरूरी होता है सेक्शंस को रेफर करना ताकि क्लियर आउट हो पाए कि किन स्पेसिफिक डिसेबिलिटीज के बारे में बात करी जा रही है। ठीक है सर, चार हमने देख लिए, बाकी के चार यहां नीचे लिखे हुए हैं, ध्यान देते हैं। ये जो फिफ्थ है ना ये इंपॉर्टेंट है, देखो इसको, ये क्या कह रहा है? A person under circumstances of undeserved want such as being a victim of mass disaster, ethnic violence, caste atrocity, flood, drought, earthquake, industrial disaster etcetera. यानी कि कोई भी ऐसा पर्सन जो किसी अनवांटेड डिजास्टर का शिकार हो गया, एथनिक वायलेंस यानी कि कास्ट और एथनिसिटी को लेके जो वायलेंस हो जाता है, लोगों के बीच झड़प हो जाती है, उसका आप शिकार बने। कोई नेचुरल डिजास्टर, अर्थक्वेक आया आपकी पूरी संपत्ति खत्म हो गई, फ्लड आया आपकी पूरी संपत्ति खत्म हो गई, तो इस सिचुएशन में आपके पास कुछ भी नहीं बचेगा कि आप अपने लीगल राइट्स को प्रोटेक्ट कर पाए। ओ my God movie इसका एक, एक, एक अच्छा एग्जाम्पल है, पार्ट वन, जिसमें हमने देखा था कि जो एक्टर थे उनकी दुकान के ऊपर कोई एक नेचुरल कैलामिटी हुई जिसको एक्ट ऑफ गॉड कह के इंश्योरेंस कंपनीज उनके राइट को नहीं दे रही थी। आइडियली देखा जाए तो वो पर्सन इन कैटेगरीज में बिलोंग नहीं करते थे, लेकिन चूंकि वो उस नेचुरल डिजास्टर के विक्टिम हो गए इसीलिए उनका राइट बन गया किस चीज का, लीगल एड लेने का, क्योंकि एक्चुअल में उनकी सारी संपत्ति चली गई। तो ये जो पार्ट फिफ्थ है ये केवल इसी के बारे में बात करता है, अनडिजर्व्ड वांट के बारे में, यानी कि अगर कोई ऐसी हैपनिंग आपके साथ हुई है तब आप इस सेक्शन के तहत फ्री में लीगल एड ले सकते हैं। इंडस्ट्रियल वर्कमैन, इंडस्ट्री में काम करने वाले मजदूर या लोग, उन लोगों के बारे में बात कर रहा है, उनको भी फ्री में लीगल एड दी जाएगी। जी बात कर रहा है इन कस्टडी, अब ये बहुत बड़ा सेक्शन है लेकिन इतना भी बड़ा नहीं है, ये कस्टडी की बात कर रहा है। कस्टडी किसकी हो सकती है? पुलिस कस्टडी, जुडिशियल कस्टडी, आपकी आ, आपके खुद के घर पे आपको कई बार कस्टडी में रखा जाता है, या किसी आ, आ, आपका प्रोटेक्टिव होम की कस्टडी, या आपके जो जुवेनाइल होम्स होते हैं उसकी कस्टडी, ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है।
कोई भी प्रोटेक्टिव होम जो clause G of the Immoral Traffic Prevention Act के तहत आता है, उसके सेक्शन टू के तहत, उसको आप कस्टडी में मान लेंगे। जुवेनाइल होम के जो एम्बिट में आता है उसको मान लेंगे। उसके साथ ही साथ साइकेट्रिक हॉस्पिटल या साइकेट्रिक नर्सिंग होम जो है उसकी कस्टडी में जो लोग हैं उसको भी माना जाएगा, यानी वहाँ जो लोग रह रहे हैं उनको भी मान लिया जाएगा मेंटल हेल्थ एक्ट के हिसाब से। यानी कि ज़्यादा बड़ी बात नहीं कर रहा है, बहुत ईजी सी बात है। कस्टडी में जो पर्सन है और ये जो गिवन कस्टडीज है इनके अंडर में कोई भी पर्सन है तो वो भी फ्री में लीगल एड का हकदार होगा। और आखिरी क्या कह रहा है, ये इंपॉर्टेंट सेक्शन है सर, आखिरी बात कर रहा है in receipt of annual income less than rupees nine thousand or such other higher amount as may be prescribed by the state government if the case is before the court other than the Supreme Court and less than rupees twelve thousand if the case is to the Supreme Court. जरा समझने की कोशिश करिए, इस सेक्शन के हिसाब से अगर आपकी एनुअल इनकम नौ हज़ार से कम है सालाना तो हाई कोर्ट में जाने के लिए आप फ्री लीगल एड के हकदार होंगे। यानी हाई कोर्ट के मामले में अगर आपका मामला हाई कोर्ट में और आपकी एनुअल इनकम नौ हज़ार से कम है तो आप हाई कोर्ट में जा सकते हैं, और बारह हज़ार से कम है तो सुप्रीम कोर्ट में आपको फ्री में लीगल एड मिलेगा। लेकिन ये जो शब्द यहाँ पे लिखा हुआ है other higher amount as may be prescribed by the state government, इसका मतलब ये है कि स्टेट गवर्नमेंट, अब ये नाइनटीन एटी सेवन का एक्ट है, उस समय नौ हज़ार रुपये सालाना एक इनकम होती थी जिसके तहत आप जिसके नीचे वाले को आप गरीब मान सकते थे। लेकिन आज के समय में सोचिए नौ हज़ार कोई पर्सन अगर सालाना कमा रहा है तो उसको तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है लीगल एड की, यानी कि पचास हज़ार साल का कमाने वाला व्यक्ति भी बहुत ज़्यादा कम कमा रहा है इस वक्त। तो इसलिए मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, हर स्टेट गवर्नमेंट ने अपने स्टेट के हिसाब से अलग अलग सीलिंग लिमिट, यानी कि सीलिंग होती है ना छत की सीलिंग, इसका मतलब अपर लिमिट डिसाइड कर दी है जिससे कम कमाने वाले व्यक्ति को लीगल एड में माना जाएगा। अब ये नौ हज़ार और बारह हज़ार वाला रूल नहीं सस्टेन करता है। स्टेट ऑफ छत्तीसगढ़ के लिए ये है डेढ़ लाख रुपए साल का, मध्य प्रदेश के लिए है दो लाख रुपए साल का, और बॉम्बे यानी कि महाराष्ट्र के लिए है तीन लाख रुपए साल का, क्योंकि वो ज़्यादा एडवांस स्टेट है इसलिए वहाँ पे कमाने वाले व्यक्ति जो तीन लाख रुपए कमा रहा है उसके लिए भी शायद उतना पर्याप्त ना हो कि वो अपनी लाइफ को ईजिली सस्टेन कर पाए। इसीलिए आखिरी सेक्शन किसके बारे में बात करता है, सीलिंग लिमिट की, और हर स्टेट ने अपनी अपनी सीलिंग लिमिट बना ली है। इससे कम कमाने वाले व्यक्ति को फ्री में लीगल एड दे दी जाएगी। ठीक है सर, ये नहीं यानी कि हमारा सेक्शन ट्वेल्व खत्म हुआ। सेक्शन थर्टीन को एक बार देख लेते हैं। सेक्शन थर्टीन बात कर रहा है एंटाइटलमेंट ऑफ legal services की, इसको रीड करके देखते हैं। ये क्या कह रहा है, Person who satisfied all or any of the criteria specified section in section twelve shall be entitled to receive legal services provided that the concerned authority is satisfied that such person has a prima facie case to prosecute or defend। यानी कि ये कह रहा है कि कोई भी पर्सन या तो सेक्शन बारह में दी गई कि किसी एक कैटेगरी को या मल्टीपल कैटेगरीज को फुलफिल कर रहा है तो वो सफिशिएंट होगा लीगल एड के हकदार होने के लिए। बस फैक्ट ये है कि जो अथॉरिटी है, जो legal services authority में बैठी हुई है, उसको ये बिलीव होना चाहिए उस पर्सन पे कि उसके पास रियल में कोई केस है, एक्यूज्ड है या तो वो या तो वो आ, या तो वो पिटिशनर है, यानी कि या तो उसके पास कोई केस है डिफेंड करने को या तो उसके पास कोई केस है लड़ने को, इन दोनों केसेस में उसको इंटाइटलमेंट मिलेगा, फ्री में लीगल एड मिलेगी। और साथ ही साथ क्या कह रहा है, an affidavit made by a person as to his income may be regarded as sufficient for making him eligible to the entitlement of legal services under this act unless the concerned authority has reason to disbelieve such affidavit। यानी कि कोई गरीब आदमी है जिसकी पे स्लिप नहीं आती है, वो अपनी पे स्लिप कैसे दिखाएगा, वो कैसे बताएगा कि सर मेरी जो एनुअल इनकम है वो इतनी है, तो यानी उसके द्वारा सबमिट किया गया कोई एफिडेविट ही मान लिया जाएगा उसके द्वारा उसकी सीलिंग लिमिट, यानी कि वो सीलिंग लिमिट के नीचे आ रहा है, अनटिल एंड अनलेस जो अथॉरिटी बैठी हुई है लीगल सर्विस अथॉरिटीज में उसको ऐसा बिलीव हो जाए कि ये एफिडेविट फॉल्स हो सकता है या वो गलत इन्फॉर्मेशन फर्निश कर रहा है। यहाँ आपका सेक्शन ट्वेल्व और थर्टीन खत्म होता है। हमने ट्वेल्व में पढ़ा आठ कैटेगरीज जिनके तहत आपको लीगल एड मिलेगी। एस सी एस टी से शुरू हुआ था, यानी एस सी और एस टी लोगों को मिलेगा, और उसके साथ ही साथ एच में जहां सीलिंग लिमिट दी हुई है, एनुअल इनकम की बात की है, वहां पे खत्म हुआ था, और उसके साथ ही साथ थर्टी में बात कर रहा है कि उन लोगों को किन कंडीशंस में मिलेगा। इसके साथ हमारा ये वाला पार्ट भी इस वीडियो का खत्म हुआ। नेक्स्ट में हम पढ़ेंगे लोक अदालत को। I hope ये वीडियो लेक्चर आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। अगर आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि और किन किन टाइप के जो एक्ट्स हैं जिनको पढ़ने में आपको तकलीफ हो रही है, तो हम उसके वीडियो लेक्चर्स भी आपके लिए लेके आ जाएंगे। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।